फीमेल्स जो हैं उनको अगर आप 20 मिनट तक देखते रहें तो अगर आप आपको कुछ नहीं होता, यानी आपको कुछ फील ही नहीं होता, तो आप इसका मतलब है मर्द नहीं है।
लड़की को 20 मिनट तक देखिए, आपके दिल में हलचल नहीं होती है, मतलब आप मेडिकली बीमार है मेरे हिसाब से।
इस्लामिक कंट्री के अंदर जो है क्या मर्द ख़त्म हो गए हैं जो अब आप फीमेल्स को लेकर आ रहे हैं और उन्हें प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और न जाने क्या क्या बनाने, ये वही लोग हैं जो ज़ाकिर नाइक टाइप के जो बातें करते हैं बाहर निकल के कि जी औरत जो है वो पाँव की जूती है और फिर घर में जाके उसी जूती से पिटते हैं। यानी कि घर में जो औरत बैठी होती है, घर में जो इनकी वाइफ होती है या कोई भी, या इवन इनकी मदर, वो भी जूता लेके इनके सर पे मारती हैं। और ये वही लोग हैं जो औरत को पाँव की जूती कहते हैं और फिर घर जाके उसी जूती से मार खाते हैं। तो जी हाँ, ये कुछ मुझे उसी कैटेगरी के लगे हैं। तो खैर इन्होंने फिर इस किस्म की भी बातें की कि क्या Pakistan में मर्द खत्म हो गए, इसलिए कि Pakistan में फीमेल्स ने बढ़ बढ़ के सवाल किए, फीमेल्स ने बढ़ बढ़ के बातें पूछी, लेकिन जो लोग इनसे इंटरव्यू ले रहे हैं इस वक्त media के लोग, सॉरी मैं उनसे माजरत पहले ही कर लेती हूँ, उन, उन तमाम एंकर्स और जर्नलिस्ट से जो इनके इंटरव्यूज ले रहे हैं, इसलिए कि उनमें से अक्सर जो है वो मेरे दोस्त भी हैं। आ, लेकिन बात यह है कि वो इतने हल्के क्वेश्चन इनसे कर रहे हैं, इतने मामूली किस्म के क्वेश्चन इनसे कर रहे हैं। जैसे एक साहब बैठे थे, वो कहने लगे जी आ, क्या इस्लामिक कंट्री में जो है डिक्टेटरशिप होनी चाहिए, और उसके जवाब में ज़ाकिर नाइक का कहना ये था कि हाँ जी डिक्टेटरशिप हो सकती है अगर आप अपने रिलीजन को पूरी तरह से फॉलो कर रहे हैं, हर चीज़ कर रहे हैं, तो फिर आप डिक्टेटरशिप में कोई बुराई नहीं है। यानी कि इससे पता ये लगा स्टैब्लिशमेंट ने बुलाया इनको, समझ गए ना आप, समझा करें। और जाहिर है इनको बुला के ये बताया जा रहा है कि डिक्टेटरशिप बहुत अच्छी होती है, अगर फौज आ जाए और फौज हुकूमत करने लगे तो वो भी बड़ी अच्छी बात है। इसका मतलब ये है कि दाल में कुछ काला है या पूरी दाल ही काली है। पाकिस्तानियों ने तो जी ज़ाकिर नाइक की वो हालत की है, वो हालत की है कि मैंने सुना है कि वो रात को अपने तकिए में मुंह देख के रोते हैं और कहते हैं मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। अब पता नहीं कौन से घर जाना है, इसलिए कि हमारे तो घर जाना घर जाना जब बोला जाता है तो हम लोग जेल भेज देते हैं, हम कहते हैं जी जेल को घर बोलते हैं। प्लान था वो चौपट क्यों हो गया वो मैं बताती हूँ आपको कि हमने तो ये सोचा था कि आएंगे फिर भारत के बारे में बात करेंगे, फिर Pakistan की वाह वाह प्रोडक्शन करेंगे, वो हो नहीं सका। जैसे ही ज़ाकिर नाइक Pakistan पहुंचे, सबसे पहले तो पीआईए वाले पहुंच गए। पीआईए वालों ने कहा लाओ पैसा निकालो, इतना जो सामान लेकर आए हो जिसमें खुदा जाने क्या है इसके अंदर, ईंटें पत्थर क्या लेकर आ गए, मलेशिया में ऐसा क्या मिलता है जो Pakistan में नहीं मिलता। लेकिन खैर जो कुछ भी था वो तो पता नहीं लगा कि क्या था, लेकिन हाँ पैसे मांग लिए। लेकिन उसके बाद वो हंगामा हुआ, वो हंगामा हुआ कि तौबा तौबा, यानी Pakistan से कोई पैसा मांग ले, मतलब इसके ऊपर एतराज कर दे कि Pakistan ने पैसा मांगे तो वो हमें अच्छा नहीं लगता। और वैसे भी हमारी एयरलाइन ने मांगा था, कौन से हमारी सरकार ने मांगा था, और सामान जो इतना लेकर आ गए। तो खैर उसके बाद जी हुआ ये कि हम लोगों ने ज़ाकिर नाइक को पटक पटक के धोया, पटक पटक के धोया।
और फिर सभी ने कहा कि तो वाह, यहाँ से वहां तक एक हंगामा मच गया। और आखिरकार होना क्या था, जाकिर नाइक को माफी मांगनी पड़ गई। जी हाँ, जाकिर नाइक ने पीआईए से माफी मांगी, इसलिए कि वापस भी तो जाना है ना, या यहाँ पे खच्चर, गधे, ऊंट या घोड़े कुत्ते पे बैठा के रवाना करना है। जाहिर है पीआईए से आए हैं तो पीआईए से ही जाएंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता कि हम पीआईए से लाए वापस जाते हुए हम टर्किश एयरवेज दे दें या हम के चलो एमिरेट से चले जाओ। नहीं नहीं नहीं, पीआईए से आए हैं तो जाना भी पीआईए से ही पड़ेगा। तो इस वजह से हुआ ये कि जी जाकिर नाइक को आखिरकार पीआईए के ऑफिशियल से माफी मांगनी पड़ गई और उसने कहा कि हमका भूल हो गई, हमका माफी दे दो। जी हाँ, और अब पीआईए ने कहा ठीक है ठीक है, माफ किया माफ किया। तो अब हुआ ये कि जी जाकिर नाइक को हमने यहाँ पे मट्टी चटा के रखी हुई है, लाहौर पहुंच गए। लाहौर में कहा जा रहा है सिक्योरिटी बढ़ा दी है, क्योंकि शुरू से हुआ ये था कि जैसे आप आप लोग देखते हैं मेरे घर में तो खैर अक्सर ऐसा होता है कि जो गेस्ट आते हैं ना हमारे, जो हमारे रिलेटिव्स आते हैं ना, वो भाई इस्लामाबाद देखने आए हैं हम लोग, या इस्लामाबाद में कोई काम है तो आके हमारे घर जब रुक जाते हैं, I hope कि वो लोग मेरी ये वीडियो नहीं देख रहे होंगे, तो उसके बाद जी काम तो दो दिन का होता है, उसके बाद थर्टीन डेज और रह जाते हैं, चलो टू वीक से इस्लामाबाद ही घूम लेते हैं। तो उसके बाद जब जाते हैं तो शुरू शुरू में तो बड़ा अच्छा अच्छा कहते हैं जी, बहुत अच्छा जी, बड़ा ख्याल रख रहे हैं आप लोग, बहुत मजा आ रहा है, वाह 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 वाह। और फिर जाने से दो दिन पहले उधर तो लेके नहीं गए जी, वो जगह तो दिखाई कोई नहीं जी, शकरपड़ियां तो लेके नहीं गए, मरी तो ले ले जाने को कहा था फिर लेके नहीं गए, खाने में ये क्या पका दिया है, और ये क्या बना दिया है, ये क्या मंगा दिया है, सारे वक्त बस ये कर करके जाते जाते जो है ना वो बुरा भला कह के निकल जाते हैं कि सोचते हैं दोबारा तो आना नहीं है तो चलो कुछ भी बोल दो, या दोबारा बहुत टाइम के बाद आने, जब तक ये लोग भूल भाल जाएंगे। तो ऐसे आम हमारे देसी घरों में यही परंपरा है, यही रिवाज है, यही ट्रेडिशन है कि जब हम किसी के घर में रुकते हैं तो हम शुरू शुरू में बहुत वाह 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 करते हैं और जाते हुए कोई ना कोई ऐसी चीज बता जाते हैं जिसे सुनकर जो होस्ट होता है वो अपना सर पीट लेता है कि आखिर मैंने लोगों को रखा क्यों। तो जी होना यही था, इसी तरीके से ट्रेडिशन मेरे ख्याल हिंदुस्तान Pakistan दोनों ही जगह है कि हम लोग यही कहते हैं आदित्य तुम कब जाओगे। तो बहरहाल अब हुआ ये कि जी आ, इनको भी यही प्लान करके बुलाया गया होगा, इन्होंने भी यही सोचा होगा कि शुरू में मैं Pakistan की वाह वाह करूंगा, वाह जी वाह क्या इस्लामिक कंट्री है, कमाल है, और एक वहां भारत में हम हिंदुओं के साथ रह ही कोई नहीं पा रहे। लेकिन हुआ ये कि सबसे पहले तो पीआईए ने पैसे मांग लिए। ये सुनते ही आ, जो आ, यानी कि जो ये साहब तशरीफ लाए हैं जाकिर साहब, जी हाँ, उन्होंने उनके साथ हुआ ये कि उनकी टोपी के अंदर आग लग गई। जी हाँ, और टोपी के अंदर आग लग गई, यानी कि दिमाग में आग लग गई, यानी कि भेजा फ्राई हो गया उनका। और उन्होंने ये सोचा कि ये क्या तरीका है भाई, मुझसे पैसे किस लिए मांगे जा रहे हैं। तो अब हुआ ये कि होते होते जाकिर नाइक साहब जो हैं।
जी हाँ, ज़ाकिर नाइक साहब ने फिर किया ये कि उन्होंने कहा कि ठीक है पैसे तो उन्होंने नहीं दिए, हंगामा भी किया, बहुत कुछ हुआ, लेकिन फिर ज़ाहिर है कि वो हम लोग थोड़ा-सा ना आ, उनको ये लगा कि पाकिस्तानी इतने अच्छे नहीं है, देखो मुझसे पैसे मांग लिए। तो उन्होंने उसके बाद किया ये कि पाकिस्तानियों को धोना शुरू किया। कभी कहा कि जी फीमेल्स जो हैं उनको अगर आप 20 मिनट तक देखते रहें तो अगर आप आपको कुछ नहीं होता, यानी आपको कुछ फील ही नहीं होता, तो आप इसका मतलब है मर्द नहीं है। उसकी तरह से उन्होंने कहा कि जी इस्लामिक कंट्री के अंदर जो है क्या मर्द ख़त्म हो गए हैं जो अब आप फीमेल्स को लेकर आ रहे हैं और उन्हें प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और न जाने क्या क्या बनाने। ये वही लोग हैं जो ज़ाकिर नाइक टाइप के जो बातें करते हैं बाहर निकल के कि जी औरत जो है वो पाँव की जूती है और फिर घर में जाके उसी जूती से पिटते हैं। यानी कि घर में जो औरत बैठी होती है, घर में जो इनकी वाइफ होती है या कोई भी, या इवन इनकी मदर, वो भी जूता लेके इनके सर पे मारती हैं। और ये वही लोग हैं जो औरत को पाँव की जूती कहते हैं और फिर घर जाके उसी जूती से मार खाते हैं। तो जी हाँ, ये कुछ मुझे उसी कैटेगरी के लगे हैं। तो खैर इन्होंने फिर इस किस्म की भी बातें की कि।
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आप देख रहे हैं इंडिया वेब न्यूज। जाहिल नायक इस वक्त Pakistan में है और जाहिल नायक के बारे में कहा जा रहा है कि ये बहुत जल्दी पिटने वाला है। और क्यों पिटने वाला है? क्योंकि ये इस तरह की बातें कर रहा है ना, जिसके बाद इसका पिटना लाजमी है। भाई इसने ये कहा है कि अगर आप टीवी देख रहे हैं और सामने अगर न्यूज़ एंकर 20 मिनट तक आपकी स्क्रीन के सामने है और आपको अगर कुछ नहीं होता तो मतलब आपको प्रॉब्लम है। मतलब आप अपने घर पर भी बैठे हैं, अगर आप अपनी माँ बहन को भी देखते हैं और आपको हलचल नहीं होती तो आपके अंदर प्रॉब्लम है। ये इस्लाम की सच्चाई है या ज़ाकिर नाइक की मनगढ़ंत बातें हैं? और जिस तरह से ये खुलेआम Pakistan में ये कह रहा है और क्यों बचा हुआ है, इसका मतलब जाहिल पाकिस्तानी खुद है। खुद उनकी मानसिकता इस तरह से है, इसलिए वो इस तरह की बातों को ना सुन रहे हैं और उसको आगे बढ़ावा दे रहे हैं। अगर कोई और होता तो इसके कनपटे पे ना चार थप्पड़ मारता और बोलता कि चुपचाप यहाँ, यहाँ से निकल जा, जहां से आया वहीं वापस चला जा। लेकिन Pakistan में अभी भी लोग इसको अपने सर पर बिठा रहे हैं और यही कारण है कि कई बार इस्लाम के ऊपर सवाल उठते हैं, ऐसे जाहिलों की वजह से सवाल उठते हैं जो इस तरह की बातें खुलेआम टीवी पर आकर करते हैं। आपने वीडियो देखा जिसमें ये एक महिला एंकर के सामने ही बोल रहा है, अगर आपको मर्द देखता है और उसके दिल में हलचल नहीं होती तो उसको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। इस तरह की बातें ज़ाकिर नाइक जैसे लोग करते हैं और उसके बाद पाकिस्तानी जो वहां बैठते हैं वो तालियां बजाते हैं, लोग उनको सुनते हैं। लेकिन कुछ लोगों को इन सब चीज़ों से प्रॉब्लम हो रही है और उनको ये चीज़ समझ में आ रहा है कि भारत से इसको क्यों निकाला गया है और क्यों ये बाहर बैठकर अनाप शनाप भारत के बारे में बकता रहता था। पहले तो भारत गलत लगता था, लेकिन अब इनको ये समझ में आ रहा है कि भारत ने सही किया इसको बाहर निकाल के। आप लोगों का क्या कहना है कमेंट करके बताएं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।